वहीं पंजाब विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी ने सभी दलों को पटखनी देते हुए धमाकेदार जीत हासिल की है। पिछली बार के मुकाबले इस बार पार्टी ने शानदार प्रदर्शन किया। वहीं कांग्रेस को बुरी तरह से हराकर पंजाब में कुल 117 सीटों में से आम आदमी पार्टी ने 92 सीटें हासिल कर ली हैं, जो कि एक जबरदस्त आंकड़ा है, बम्पर जीत है। बता दें कि पंजाब विधानसभा के चुनाव में आम आदमी पार्टी के अलावा कांग्रेस को 18 सीटें, शिरोमणि अकाली दल को 3 सीटें, बीजेपी और बसपा को एक एक सीट मिली है। साथ ही निर्दलीय के खाते में भी एक सीट आई है। इस चुनाव में आम आदमी पार्टी को 40.01% वोट मिले हैं, जबकि कांग्रेस ने 22.98% वोट हासिल किया है। इसके अलावा बीजेपी को 6.60% और बसपा को 1.77% वोट मिले हैं। वहीं पंजाब में आम आदमी पार्टी की शानदार जीत के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने लोगों को संबोधित किया। उन्होंने चुनाव प्रचार के दौरान आतंकवादी बताए जाने पर विरोधियों की क्लास लगा दी। केजरीवाल ने पंजाब के लोगों को कमाल का बताया। उन्होंने कहा कि हमें पंजाब से प्यार है। उन्होंने सत्ता परिवर्तन को बहुत बड़ा इनकलाब बताया।
ये क्या कापड़ी ये एस्टन ग्लासेस होंगे।